नमस्ते, मेरा नाम VANDANASAROJ है और इस वीडियो में आप देखेंगे अगर आप post office fixed deposit में इन्वेस्ट करते हैं कितना भी अमाउंट तो रिटर्न में आपको कितना पैसा मिलेगा। तो 1 जुलाई से 30 सितंबर 2020 तक का इंटरेस्ट रेट है। तो अगर आप मेरी वीडियो इसके बाद देख रहे हैं उस टाइम के interest rates जरूर जान लें। इस चैनल पे क्वार्टर टू क्वार्टर हर 3 महीने में जो government of India interest rate change करती है सारे स्मॉल सेविंग स्कीम के, वो सब मैं अपडेट करती हूँ। हर 3 महीने में एक वीडियो पोस्ट करती हूँ, तो उसके लिए चैनल आप Subscribe कर दें। नीचे Subscribe है रेड कलर का, उस पर क्लिक करें, साथ में ही घंटे का निशान आएगा उस पर क्लिक करें, ऑल जरूर, अ, प्रेस करें घंटी के निशान पे क्लिक करने के बाद। तो Subscribe करने के बाद जितनी भी इंपॉर्टेंट वीडियोस मैं डालती हूँ इंटरेस्ट रेट को लेके या किसी भी प्रोडक्ट को लेके, तो वो सारी आपको टाइमली मिलते रहेगी। ये मैंने post office fixed deposit के रिटर्न्स दिखाए हैं। ये आज के इंटरेस्ट रेट के हिसाब से है, जुलाई 2020 से सितंबर 2020 का जो इंटरेस्ट रेट है उसके हिसाब से मैंने रिटर्न्स दिखाए हैं। ये जो इंटरेस्ट है ये क्वार्टरली कंपाउंड होता है, इसका मतलब हर 3 महीने में कंपाउंड होता है, लेकिन हर साल के आखिर के में आपको ये पे कर दिया जाता है। अब यहाँ पे देखिए फर्स्ट जो है यहाँ पे मैंने अमाउंट दिया है कितना पैसा अगर आप fixed deposit में इन्वेस्ट करते हैं Post office की तो आगे आपको कितना मिलेगा। ये जो सेकंड है यहाँ पे मैंने दिखाया है कितने टाइम की fixed deposit आप कर सकते हैं, तो उसके हिसाब से इंटरेस्ट रेट आपको कितना मिलेगा। तो अगर आप एक साल के fixed deposit करते हैं तो post office fd में जो रिटर्न है वो 5.5% पर एनम का इंटरेस्ट रेट है। अगर आप 2 साल की fixed deposit बुक करते हैं तो इंटरेस्ट रेट 5.5% पर एनम है। अगर आप 3 साल की fixed deposit बुक करते हैं तो इंटरेस्ट रेट 5.5% पर एनम है, सेम है। अगर आप 5 साल की fixed deposit बुक करते हैं तो इंटरेस्ट रेट 6.7% पर एनम है और ये क्वार्टरली कंपाउंड होता है। तो यहाँ पे मैंने दिखाया है इस टाइम Post office में जो कम से कम अमाउंट आप इन्वेस्ट कर सकते हैं post office fd में वो 200 रुपए का कर सकते हैं। तो 200 रुपए से लेके यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल दिया है 10 लाख रुपए तक का। तो आप जितना भी इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो उसके हिसाब से आप देख सकते हो कि कितने साल के FD पे कितने परसेंट इंटरेस्ट रेट के हिसाब से आपको कितना रिटर्न मिलेगा। तो जैसे एग्जाम्पल मैं दूं तो मिनिमम अमाउंट 200 रुपए का है, तो अगर आप 200 रुपए इन्वेस्ट करते हैं एक साल के fixed deposit पे तो 5.5% इंटरेस्ट रेट मिलेगा आपको। तो एक साल के बाद आपको मिलेगा 211 रुपए। 2 साल के अगर आप FD बुक करते हैं तो 5.5% पर एनम के हिसाब से आपको मिलेगा 222 रुपए। अगर आप 3 साल के fixed deposit बुक करते हैं तो आपको 5.5% पर एनम इंटरेस्ट रेट के हिसाब से आपको मिलेगा 233 रुपए। अगर आप पाँच साल की fixed deposit बुक करते हैं तो आपको इंटरेस्ट रेट मिलेगा six point seven percent per annum और टोटल मिलेगा दो सौ पचपन रुपए। एक एग्जाम्पल अगर दूँ तो दो साल के अगर आप FD बुक करते हैं तो दो सौ बाईस रुपए। तो दो सौ बाईस रुपए में से जो इंटरेस्ट है ग्यारह रुपए का, वो आपको पहले साल में दे दिया जाएगा और दूसरे साल के एंड पे दूसरे साल का इंटरेस्ट आपको मिलेगा। तो ऐसे Post office में होता है, हर साल के बाद आपको इंटरेस्ट दे दिया जाता है और FD ऐसे ही चलती रहती है जितने टाइम के लिए आपने बुक कराई होती है। दो सौ रुपये के बाद मैंने एक हज़ार रुपये का एग्जाम्पल दिया है, उसके बाद पाँच हज़ार रुपये का, फिर दस हज़ार रुपये का, फिर पच्चीस हज़ार रुपये का, पचास हज़ार रुपये का, एक लाख रुपए की, देन दो लाख रुपए, तीन लाख रुपए, चार लाख रुपए, पाँच लाख के अगर आप fixed deposit करते हैं तो कितना मिलेगा, और लास्ट में है दस लाख रुपए के fixed deposit. तो अगर आप दस लाख रुपए के fixed deposit एक साल के लिए बुक करते हैं, 5.5 परसेंट पर एनम के हिसाब से आपको मिलेगा एक साल के बाद दस लाख छप्पन हजार एक सौ पैंतालीस रुपए। अगर आप दस लाख रुपए के fixed deposit दो साल के लिए बुक करते हैं तो 5.5 परसेंट पर एनम के हिसाब से आपको मिलेगा ग्यारह लाख बारह हजार दो सौ नब्बे रुपए। अगर आप दस लाख रुपए के fixed deposit Post Office में तीन साल के लिए बुक करते हैं आज, तो आपको टोटल अमाउंट मिलेगा ग्यारह लाख अड़सठ हजार चार सौ पैंतीस रुपये। अगर आप दस लाख रुपए के fixed deposit पाँच साल के लिए बुक करते हैं तो six point seven percent per annum के हिसाब से आपको मिलेगा तेरह लाख तैतालीस हजार पाँच सौ बारह रुपये टोटल।
अगर आप Post Office की fixed deposit के बारे में कुछ भी जानना चाहते हैं, मेरे चैनल पे Post Office FD करके मैंने वीडियो पोस्ट की हुई है एंड I am sure अगर आप वो वीडियो देखेंगे तो आपको Post Office FD से रिलेटेड कोई और वीडियो या कोई और आर्टिकल ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मैंने उसमें सारी डिटेल्स बहुत ही अच्छे से कवर की है। लेकिन हाँ, वीडियो कभी भी देख रहे हैं तो हमेशा ध्यान रखें कि इंटरेस्ट रेट जो है वो चेंज हो सकते हैं, साथ में टैक्सेशन जो है वो भी चेंज हो सकता है, टीडीएस रूल भी चेंज हो सकते हैं। तो ये थी मेरी वीडियो Post Office की FD की कैलकुलेशन के बारे में। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। नमस्ते।